हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको वाइट लेवल के बारे में बताऊंगा एंड लाइव ऑर्डर लगा के दिखाऊंगा आपको। एंड मैं आपको बता दूं कि जो ऑर्डर लगाऊंगा MT4 MT5 पे लगाऊंगा फॉरेक्स मार्केट के अंदर। वैसे इसमें चार पांच ब्रोकर ऐड कर दिए गए हैं और भी आपको पता चल जाएगा। एंड जैसे मैंने फर्स्ट वीडियो में बताया था कि ये प्लान कैसे मिलेगा, आप अपनी ब्रांडिंग के साथ कैसे चीज़ें कर, कर सकते हो, वो आप पहली वीडियो देख लेना। ये एक डेमो पेज है, यहाँ पर आपका कंटेंट चेंज हो जाएगा, आपकी इमेज लग जाएगी जो भी आप लगाओगे। और मैं कहूँगा आप अपना पर्सनल लैंडिंग पेज बना लोगे वो बेटर रहेगा, पर अगर आप नहीं बनवाना चाहते तो इसके साथ आप जा सकते हो, इसके अंदर अपना कंटेंट और अपना डोमेन ऐड करवा सकते हो। आपके डोमेन पे, आपके लोगों पे ये साइट खुलने लग जाएगी। अब आ जाते हैं ऑर्डर पे। तो मैं आपको अभी फॉरेक्स मार्केट के अंदर MT4 MT5 पे डेमो अकाउंट पे ऑर्डर लगा के दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद हम बात करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने पहले से MT5 का अकाउंट खोल रखा है, यहाँ पर जीरो ऑर्डर है एंड मैंने Tradingview भी खोल रखा है। तो Tradingview में आप कोई भी इंडिकेटर लगा के ऑर्डर लगा सकते हो। मैंने अभी हॉरिजॉन्टल लाइन इसलिए ली है कि अगर इंडिकेटर के भरोसे अगर हम बैठेंगे तो सिग्नल बहुत लेट आएंगे, वीडियो काफ़ी लेंथी बन जाएगी। तो आपके यूज़र हॉरिजॉन्टल लाइन या किसी भी अलर्ट्स पे ऑर्डर लगा सकते हैं, जो भी अलर्ट्स लगाने जानते हैं। तो एक ऑर्डर मैं लगा के दिखाता हूँ। जैसे मैं इसे लाइन के पास ले जाऊँगा अलर्ट्स आएगा। अगर आप इस पर जाओगे तो यहाँ ऑर्डर आ गया। तो आप देख सकते हो कि विद इन मिनट में बाय का ऑर्डर आ गया। इस तरीके से। अच्छा, मैंने ये बाय का ऑर्डर बनाया कैसे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं साइड में ले जाके आपको कुछ दिखा देता हूँ। तो मैं साइड में कर लेता हूँ। तो अब इस चार्ट को कर लेता हूँ। तो अगर आप देखोगे कि यहाँ पर ऑर्डर आ गया तो कितना फास्ट है ये भी दिखा देता हूँ। जैसे मैं दोबारा से ट्रिगर करूँगा, यहाँ अलर्ट्स आएगा, अलर्ट्स आते के साथ ही ऑर्डर आ जाएगा। आपको अलर्ट्स का ध्यान रखना है। तो कैंडल ऊपर ओपन होगी तो मैं लाइन को ऊपर ले जाता हूँ। तो जैसे अलर्ट्स आता है मैं बताता हूँ, ये अलर्ट्स आया, ये ऑर्डर आ गया। जितनी देर में मैं बोल रहा था ये अलर्ट्स आया, ऑर्डर आया, तो इतनी देर में तो लग गया। तो इस तरीके से आपके बाय के ऑर्डर लग रहे हैं। अगर मुझे सेल का ऑर्डर लगाना है तो सेल का ऑर्डर लगा दूंगा, इस पर टच करूंगा, आप देखना जैसे अलर्ट्स आएगा वैसे ये अलर्ट्स आया, ये ऑर्डर आ गया, सेल का ऑर्डर, ये आप देख सकते हो सेल का ऑर्डर आ गया। अगर मुझे क्लोज करनी है पोजीशन तो क्लोज कर सकता हूँ। इसके लिए सेंटेक्स बनते, सेंटेक्स बनाने पड़ेंगे। सेंटेक्स के लिए मैं आपके सामने साइट खोलता हूँ और एक क्लोज का सेंटेक्स बना के आपको दिखाता हूँ। ये सारे ब्रोकर है, काइट, फिनवेशिया, मेटा क्लाउड। यहाँ पर फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए दो ब्रोकर ऐड कर रखे हैं, मेटा क्लाउड जिसमें आप थर्ड पार्टी एपीआई लेते हैं एंड MT4 MT5। जब तक ये चल रहा है आप चला सकते हैं, यहाँ पर कोई एपीआई लेने की जरूरत नहीं है। टास्क बार से आपके यूजर एपीआई क्रिएट करके Algo Trading कर सकते हैं। एंड Tradingview, Tradingview से जो भी पेपर ट्रेडिंग करना चाहता है उसके साथ भी कर सकता है। तो ये पांच ब्रोकर हमने ऐड कर रखे हैं, वाइट लेवल में दे रहे हैं। इन फ्यूचर जो भी ब्रोकर ऐड होते जाएंगे इसी प्लान के अंदर ऐड होते जाएंगे, एक्स्ट्रा चार्ज आपसे कोई नहीं ले रहे एंड सारे ही मार्केट रेट से बहुत चीप प्राइस पे हमने ऐड करें। तो अभी के लिए हम एग्जिट ऑर्डर बनाते हैं। एग्जिट के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं एग्जिट पे गया एंड मैं यहाँ पर सीधे बीटीसी आपके सामने बना देता हूँ, BTC USDT M, M ये स्मॉल में आएगा क्योंकि जो मेरा ब्रोकर है इसी तरीके से मैंने एक सेंटेक्स बनाया। एंड मैं यहाँ पर अगर आप देखोगे एक लाइन और ले लेता हूँ, इसका कलर डाल देता हूँ मैं।
आ, कुछ अलग कर देता हूँ, येलो कर देता हूँ एंड मैं इस पर अलर्ट्स बना देता हूँ। ये बनाया मैंने एग्जिट। तो इस तरह फुल्ली एल्गो का सेंटेक्स बना सकते हो, पुरानी पोजीशन क्लोज हो नई पोजीशन ऐड हो। मैंने अभी बनाया नहीं था, पर आप चाहो तो बना सकते हो। मैंने बाय सेल के बना रखे थे, अगर मैं फुल्ली एल्गो का बनाता वो बेटर रहता। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर गए तो अगर आप देखोगे अभी बाय की भी पोजीशन एक्टिव है और सेल की भी पोजीशन एक्टिव है, तीनों। अब जैसे ही मेरी ये कैंडल इस लाइन से टच होगी सारी पोजीशन कट जाएगी। पर अगर मेरे को सिंगल काटनी है तो सिंगल भी काट सकता हूँ, क्योंकि मैंने जो सेंटेक्स बनाया उसमें फिल्टर नहीं लगाया। मैंने सीधे बोला कि B T C U S D T M हो तो पोजीशन कट जाए। मैंने ये नहीं लगाया कि वो बाई साइड हो, सेल साइड हो या क्वांटिटी से काटनी है, वो चीज़ नहीं लगाई, तो ये सारी काटेगा। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को टच करता हूँ। तो जैसे ही मैं इस पर टच करूँगा और यहाँ पर अलर्ट्स आएगा, आपको ये देखना अलर्ट्स कब आता है। तो जैसे अलर्ट्स आया, ये देखो तीनों पोजीशन काट दी, आपके सामने स्क्रीन चल रही है। तो इस तरीके से इनने पोजीशन काट दी। अच्छा, पीसी ऑन हो ऑफ हो मैटर नहीं करता। ये अभी मैं मैनुअल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को जल्दी से अलर्ट चाहिए। अगर आप कोई इंडिकेटर लगाते हैं, एज एग्जाम्पल के लिए आप सुपर ट्रेंड लगा देते, तो जब भी वो बाय सेल के अलर्ट्स देता तो आपके ऑर्डर, आपके यूज़र के ऑर्डर लगते। अगर पहले अगर आप मेरा NextLevelBot यूज़ करते हो तो आपको आइडिया होगा कि इस ये सर्विस कैसे काम करती है। NextLevelBot बनी हुई यूज़र के लिए कि आप डायरेक्ट यूज़र आए अपनी ट्रेडिंग करें। पर कई सारे लोग होते हैं जो चाहते हैं कि भाई हम ये प्लेटफॉर्म की सर्विस सेल करें, क्योंकि सबको पता है कि ब्रोकर कमाते, एक्सचेंज कमाते, यूज़र नहीं कमाता। तो मोस्टली यूज़र नहीं कमाता, और मैं मेरे को ऐसा लगता है कि यूज़र नहीं कमाता और ज़्यादा टेंशन लेनी पड़ती है। तो कई लोग हैं कि हाँ भाई सर्विस दे के कमाना चाहते हैं मेरी तरह। मैं पिछले पाँच साल से सर्विस दे रहा हूँ, ट्रेड नहीं कर रहा एंड बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है मुझे। इसी तरीके से जब मुझे बेनिफिट मिल रहा है तो मैंने सोचा कि मैं सर्विस मार्केट में अपने ही कॉम्पिटिटर खड़े कर दूं और वो ही सर्विस वो अपने नाम से बिके। तो क्योंकि मैं मार्केटिंग नहीं करता, आप मार्केटिंग करोगे, आपके अपने ग्रुप है तो आप ज़्यादा यूज़र क्रिएट कर पाओगे। आज अभी बात करते हैं कि भाई प्लान क्या दे रहे हैं, और मैंने पूरी मार्केट में मेरे को नहीं लगता कि कोई इस तरीके का प्लान दे रहा होगा। मैंने बिल्कुल ओपन सोर्स प्लान दे रखा है, एक बार आपको डिटेल में बता देता हूँ। ये रहा प्लान एंड अभी हम बात कर रहे हैं मंथली की। अगर आप ईयरली पे जाओगे हर प्लान के अंदर 50% ऑफ है। मंथली की बात करते हैं। अगर आप चाहते हो कि भाई मुझे सर्वर नहीं लेना, मेरे पास एक डोमेन है और मैं लोगों को ट्रेड करवाना चाहता हूँ, अपनी सर्विस देना चाहता हूँ, तो आप बारह हज़ार रुपये महीना दो, एक डोमेन दो, आपके डोमेन पे हम सर्विस ऐड कर देंगे, आप 50 से 100 यूज़र ईजिली मैनेज कर पाओगे। ये हो गया सर्वरलेस, आपको कुछ भी नहीं, एक डोमेन देना है। अब आपके यूज़र बढ़ गए, 50 से ज़्यादा यूज़र होने लग गए, आपको अच्छा वो आ रहा है, तो यहाँ पैसा लगेगा। अब आपको खुद का सर्वर लेना पड़ेगा और खुद का सर्वर लोगे, ये प्लान तो जो था हम बारह हज़ार रुपये में दे रहे थे। अब आप खुद का सर्वर लेते हो तो आपको अपना सर्वर की कॉस्ट अलग देनी पड़ेगी, जो कि पचा जो कि बीस से चालीस हज़ार पचास हज़ार मंथली बैठती, डिपेंड टू यूज़र। आप मिलियंस ऑफ यूजर यूज़ कराओ, क्योंकि सर्वर अब आपका लग रहा है, तो जितनी यूज़र होंगे उतने ज़्यादा सर्वर कॉस्ट बढ़ेगी, क्योंकि सर्वर ज़्यादा यूज़ होगा। पर हम आपसे बीस हज़ार रुपये मंथली ले रहे हैं, ठीक है जी। एंड उसके बाद एक प्लान के अंदर हमने ये ऐड कर दिया है कि भाई मैं मैं ही वाइट लेवल बेचना चाहता हूँ, मतलब मैं रीसेल भी करना चाहता हूँ और खुद का काम भी करना चाहता हूँ, मतलब वो खुद भी ट्रेडिंग करवाना चाहता है इंडिविजुअल जैसे हम करा रहे हैं, और मार्केट में वाइट लेवल भी बेचना चाहते हैं, तो भाई चालीस हज़ार रुपये महीना, ये इसके अंदर भी आपका सर्वर लगेगा और आपको सुपर एडमिन बना दिया जाएगा, आपका सब कुछ होगा, आप मार्केट में रीसेल करो। तो तीनों प्लान दे दिए मैंने। अब कोई यूज़र आ जाता है कि भाई मुझे तो ये चाहिए कि ना मुझे वाइट लेवल चाहिए, ना ये चाहिए, ये ना ये चाहिए, मेरा बजट ज़्यादा है, मुझे तो पूरा सोर्स कोड चाहिए आपका रिसोर्स के साथ, क्या क्या रिसोर्स यूज़ कर रहे हो, कितना टाइम का आप SPORT दोगे, हम वो भी देने के लिए तैयार है कि भाई पूरे का पूरा सोर्स कोड ले लो, आप हमें एक अच्छा ऑफर दो और आप पूरे के पूरा सोर्स कोड ले लो और चलाओ और जो करना है करो, हमारा इससे कोई नाता ही नहीं। तो पूरी मार्केट में इस तरीके का प्लान कोई नहीं बेच रहा होगा, सब वाइट लेवल पे ही सीमित रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा डेलिकेट होस्ट पे आ जाते हैं। अच्छा, इसके अंदर भी हमने क्या कर रखा है, देखो वाइट लेवल पाँच हज़ार रुपये महीना पड़ेगा अगर आप एक साल के लिए लेते हो। पहले मंथ हम मंथली देंगे, जिससे आप टेस्टिंग कर लो, समझ लो, अगर आप इंटरेस्टेड हो गए then आपको हम ईयरली प्लान देंगे। ये नहीं कि आप आए और पहले दिन ही हमसे वाइट लेवल प्लान ईयरली ले लिए। तो पाँच हज़ार रुपये महीना पड़ेगा क्योंकि हम साठ हज़ार रुपये ईयरली दे रहे हैं। अगर डेलीकेट होस्टिंग पे जाओगे तो ये ईयरली पड़ेगी आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये ईयरली। इसके अंदर मिलियंस ऑफ यूजर आप यूज़ करो, सर्वर की कॉस्टिंग आपको देनी है। जो भी ब्रोकर हम ऐड करेंगे ऑटोमेटिक आपके पास ऐड होते जाएंगे, लाइव अपडेट देंगे, कोई मेंटेनेंस चार्ज नहीं लेंगे और किसी तरीके का हिडन चार्ज नहीं लेंगे। आ जाओ जी रीसेल प्लान पे आ जाओ। रीसेल प्लान पे एक यूज़र है जो कहता है कि भाई मैं तो रीसेल कर रहा हूँ पर ईयरली प्लान चाहिए उसे, तो वैसे तो मंथली में चालीस हज़ार रुपये मंथली जा रहा था, पर अगर आप ईयरली लेते हो तो दो लाख चालीस हज़ार रुपये ईयरली पे दे देंगे, ठीक है जी। और जो वन टाइम पेमेंट जो क-, कुछ लोग होते हैं, पहले मेरे पास आते थे कि मेरे को आपके सोर्स कोड के साथ पूरी साइट ही चाहिए कि मैं अपनी बनाऊंगा, कुछ भी करूंगा, आप हमें बस गाइड करोगे, तो हम पूरा सोर्स कोड दे देंगे कि कैसे क्या यूज़ कर रखा है और आप हमें एक बेस्ट ऑफर दो और ले जाओ। तो पूरी मार्केट में आपको इस तरीके का प्लान नहीं मिलेगा। एंड मैंने आपको बता दिया, अभी आपको जो ट्रेड करके दिखाई मैंने MT4, MT5 पे करके दिखाई, ऐसे ही आप ज़ेरोधा पे, ऐसे ही आप शून्य पे और जो भी ब्रोकर ऐड करूंगा उन पे कर सकते हो। I hope आपको पता चल गया होगा। एक बार यूज़र का डैशबोर्ड दिखा देता हूँ। तो अभी चीज़ें चल रही है, डेवलपमेंट मोड में चीज़ें ऐड करी जा रही है और फिनिशिंग दी जा रही है, क्योंकि ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर हर दिन अपडेट जाते हैं, हर दूसरे दिन अपडेट जाते हैं, जब कंटिन्यू परफेक्ट चल रही होती है चीज़ें। अभी तो ये हमारे प्लेटफॉर्म पे परफेक्ट चल ही नहीं रही, कई सा-, सारे feature मिस आउट हैं तो वो ऐड होंगे जब कंटिन्यू चलेगी। जब भी एक कंटिन्यू डेवलपर तो चाहिए होता है जो इस चीज़ को मेंटेन करे। तो मैं कहूँगा कि आप इन तीनों प्लान पे ही जाना, और जो लास्ट वाला प्लान है रिसोर्स के साथ, अगर आपके पास टीम है तो उसके साथ भी जा सकते हो, जिसके, जिसके अंदर हम आपको पूरा रिसोर्स दे देंगे, ठीक है जी।
एंड अभी के लिए जैसे मैंने बताया यूज़र के लिए ये डैशबोर्ड होता है, इसके अंदर यूज़र को टोटल ऑफ यूज़र शो होते हैं, Uh, कितनी इनवॉइस एक्टिव है ये शो होती है, डेमो है जो बना रखा है, टोटल ऑफ एपीआई एक्टिव कितनी है ये शो होती है, इनएक्टिव एपीआई कितनी ये शो होती है, कितने यूज़र कब आए ये इसके अंदर शो होता है कि भाई कौन से मंथ में कितने यूज़र आए, कितनी, आ, आ, कितनी इनवॉइस एक्टिवेट हुई, इस तरीके से ये शो होता है। ये टोटल ऑफ एपीआई है, किस किस तरीके से एपीआई वगैरह होती है, या यूज़र की लिस्ट आती है जो कि मैं अभी दिखा नहीं सकता क्योंकि ये सिक्योर है। एंड यहाँ पर यूज़र की इनवॉइस एक्टिवेट करने के लिए शो होता है। अभी मैनुअली हम एक्टिवेट कर रहे हैं, इन फ्यूचर हम पेमेंट गेटवे लगा देंगे तो आप को पेमेंट गेटवे लोगे और एक्टिवेट हो जाएगी। अभी मैनुअल ऑप्शन दे रखा है कि आपका यूज़र इनवॉइस क्रिएट करता है, आपको मैनुअल पेमेंट देता है, आप यहाँ से एक्टिवेट कर दोगे। ऐसे काफ़ी सारे feature हैं। एक ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है, आई होप आपको समझ आ गया होगा। मोर डिटेल के लिए आप मेरे को WhatsApp या कॉल कर सकते हो। Thank you for watching this video and bye.